हलो स्टुटेंट्स वेलकम और वेलकम बैक टू क्लास इंगलिश सिंप्लिफाइट एंद थैंक यू सो मच फो जोइनिंग अस तो स्टुटेंट्स क्लास 11 होन्मिल बुक के पोईम नमबर वन है अब फोटोग्राफ इसके हम टेक्स्ट बुक के कोश्चन एंड आंसर को कवर कर रहे हैं तो आज थिंक इट आउट से हमारे पस कुछ कोश्चन है जिनको की हम कवर करेंगे तो स्टार्ट करते हैं कोश्चन नमबर वन है इस परम के अंदर जो वर्ट कार्ड पोड है वो क्या दरशाता है वाई है यह यह दरशाता है कि एक फोटोग्राफ जो है वो हार्ट थिक पेपर के ओपर पेस्ट की गई है the term cardboard refers to the fact that in the past photographs were pasted on cardboard and a wooden frame was placed on all four sides with glass in front of it to secure the photographs और उसके साथ साथी जो cardboard की terms है यही भी रफर करती है इस तथे को यह रफर करती है कि पुराने समय में जो photographs होती थी वो cardboard की उपर paste किर दी जाती थी और उसके सामने एक glass का frame लगा दिया जाता था और उसके चारों तरफ एक wooden frame को लगाया जाता था जिससे कि यह photograph जो होती थी पूरी तरह से secure हो जाए यानि कि यह खराब ना हो तो यहां पर जो हमें पहला मतलब समझ में आता है cardboard word को denote करने के लिए वो यह नजर आता है कि पुराने समय में photograph को इसी तरीके से सरक्षित किया जाता था cardboard के उपर चिपका कर the second meaning of cardboard tells that the way the cardboard itself gets damaged over time और जो इसका second meaning है cardboard का वो हमें यह बताता है कि जो cardboard है वो खुद तो समय के साथ नश्ट हो जाता है damaged हो जाता है but does not allow the photo to get damaged लेकिन वो photo को damaged नहीं होने देता in the same way people leave this world but their memories never fade away और बिल्कुल इसी तरीके से जो लोग होते हैं वो इस दुनिया से चले जाते हैं लेकिन जो उनकी यादी होती हैं वो कभी भी धुनली नहीं पड़ती वो किसी ना किसी रूप में इस दुनिया में रहती है चै फोटोग्राफ के रूप में चै पिचर के रूप में किसी भी रूप में उनकी यादे जो हैं वो हमारे दिलो दुमाग पर चाही रहती है तो जो second meaning है स्टोरर्स cardboard का वो यही है कि cardboard खुद तो नस्ट होता है लेकिन photo को बचा के रखता है उसी तरीके से people भी दुनिया से चले जाते हैं लेकिन उनकी memories यहाँ पर रह जाती है next question है what has the camera captured की जो camera है उसने क्या capture किया था camera में क्या चैस कैद होई थी तो answer है the camera has captured the three girls अब camera ने कैद किया था तेन लड़कियों को the poetess mother and her two cousins Betty and Dolly और उसमें एक तो जो कवेतरी है यह जिनोंने की poem लिखी है शरली टॉलसन इनकी मा थी और उसके साथ उनकी दो cousins चचेरी बहने थी Betty and Dolly in their swimming dresses और यह किसमें थी यह अपनी swimming dresses में थी in the middle is the poetess mother and on both sides her cousin sisters are standing holding her hands photograph के बीच में जो शरली टॉलसन है इनकी मदर थी और इनके दोनों तरफ इनकी cousin sisters थी जिनोंने की उनके हाथ को पकड़ रखा था all the three girls are smiling और यह जो तीनों ही लड़किया है यह smile कर रही थी three girls walking barefoot on the beach और उसके साथ साथी जो तीनों लड़किया है यह नंगे पैर बीच के ऊपर चल रही थी तो photograph ने इस photo को capture किया था तो next question है what has not changed over the years की साल बदलने के साथ भी क्या चीज है ऐसी जो change नहीं होती does this suggest something to you और यह आप लोगों को किस चीज के बारे में suggest करता है तो answer है the sea does not change over the years की जो समुदर है वो वक्त बढ़ने के साथ साल आगे बढ़ने के साथ बदलता नहीं है the waves of the sea don't change with time और उसी तरीके से जो समुदर के लहरे हैं वो भी वक्त के साथ बदलती नहीं है its waves have the same playfulness, the same brightness and the same speed fresh and tireless और जो समुदर के लहरे हैं वो पहले की तरह ही अठखेलिया करती हैं उसके अंदर बिलकुल same brightness रहती है same speed रहती है इनकी और freshness भी same रहती है और उसके साथ साथ यह tireless होती है यानि के ठकती नहीं है तो जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता है, साल आगे बढ़ते हैं समुदर नहीं बदलता और समुदर की लहरों के अठखेलिया भी नहीं बदलती the changelessness of sea reminds us of the changes in human face with advancing age और यह जो sea जो change नहीं होता है इसमें जो बिलकुल बदलाव नहीं आता है यह हमें remind कराता है कि जो human का face होता है जैसे जैसे वो अपनी advanced stage मा आता जाता है बोड़ा होता जाता है उसके face में बदलाव आता जाता है लेकिन समुदर के अंदर कोई बदलाव नहीं आता with time a person becomes old and one day he leaves this world और समें के साथ क्या है इनसान बोड़ा हो जाता है और एक दिन ऐसा आ जाता है वो इस दुनिया को छोड़ कर चला जाता है और यह जो इनसानों की physical identity होती है वो इस दुनिया में बिलकुल भी शेश नहीं रहती केवल उनकी यादे रह जाती है और वो भी किस तरीके से उनसे जुड़ी कुछ चीजों की वज़े से लेकिन जो समुद्र है महसागर है यह बिलकुल सेम रहते हैं वक्त बदल जाता है टाइम बदल जाता है साल आगे बढ़ जाते हैं हुमन्स इस दुनिया को छोड़ कर चले जाते हैं लेकिन यह समुद्र और इसकी लहरे यहीं रहते हैं तो student उमीद है ये answer आपको बहुत अच्छे से clear हुए होंगे वीडियो को like, comment, share जरूर कीजिए चैनल को subscribe करके notification bell को press कीजिए all पर hit कीजिए ताकि आने वाला हर valuable वीडियो आप तक पहुंचे मिलते हैं हम आपसे अपने next वीडियो में keep watching, stay connected Thank you